हेलो दोस्तों आज मैं आपके लिए वीडियों लेके आया हूं जिसमें मैं SVSD PG College बटोली के बारे में बताऊंगा यह दोस्तों आप सामने देख सकते हैं यह college का campus है इस college में दोस्तों मैंने भी graduation की है मुझे पता यहां के pros and cons मैं आपको जुरूर बताऊंगा तो यह आप campus दे कि दोस्तों यह college हिमाचल परदेश यूनिवर्स्टी शिमला के अंडर में आता है इसके जो भी graduation के level के courses है वो HPU शिमला से इनकी जो डिगरी है आती है कि नेक्स्ट हम बात करेंगे इसकी location के बारे में दोस्तों यह college हिमाचल परदेश में एक उन्ना डिस्टिक है जहां पर एक गाम है अजोली वहां यह college स्थित है यह college दोस्तों नंगल से तीन किलोमेटर नंगल डैम से तीन किलोमेटर दूर है तो जो भी college के आसपास में है जिसको graduation करनी है वो काफी कम price में graduation की graduation में admission ले सकता है यहां पर दोस्तों बहुत कम fees है compare to other colleges other private college यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं graduation level के courses BSC, Bcom, BA, BBA और BCA दोस्तों यह तीन साल के courses है इसके लिए आपको plus two compulsory है plus two level कम से कम किया होना जाए है और यह देख सकते हैं दोस्तों post graduation के courses courses, Mcom, MSE, PGDCA और BAE यह दोस्तों आप देख सकते है eligibility भी साथ में दिया हुआ है इसका आपको screenshot ले सकते हैं इसमें PGD से एक साल का course है दोस्तों यह जो post graduation के courses है इसको आप distance mode में भी कर सकते हैं यहाँ पे सिर्फ आपको exam देनी आना है और regular mode में भी कर सकते हैं और दोस्तों यह जो post graduation level के courses है अगर आपको regular mode में करने है तो इसके लिए आपको एक entrance देना पड़ेगा हिमाचल परदेश जो शिमला करवाता है हिमाचल परदेश युनिवेस्टिक शिमला करवाता है उसका आपको entrance देना पड़ेगा उसके बाद इस course में admission में बलेगी और registration करवानी है जिसमें आपको plus two के marks enter करने है तो दोस्तों plus two के marks के according ही एक merit बनती है तो उसके हिसाफ से यह आपको admission मिलेगी यहां पर आप देख सकते है number of seats कितनी-कितनी seats है इसका भी आप screenshot ले सकते हैं उसी के हिसाफ से merit basis पर आपको seat मिलेगी इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं admission rules यहां पर आप देख सकते हैं अगर आपकी plus two की plus two में apartment है या supply है तो आपको BSC B.com B.b.a.b.c.a. graduation level की कोई भी course में admission नहीं मिल पाएगा दोस्तों अगर आपका एक साल से ज्यादा gap है plus two के बाद एक साल gap है तो आपको एक affidavit बनवाना पड़ेगा जो कि आसानी से notary में बन जाएगा या किसी भी कचेरी में जाकर आप बनवा सकते हैं एक दिन में बन जाएगा आराम से अगर दोस्तों आपने प्लस तू हिमाचल परदेश बॉड से नहीं की है तो फिर भी आप तो आपको एक migration certificate निकलवाना पड़ेगा दूसरे बॉड से जैसे कि CBSE बॉड से की है तो आपको CBSE बॉड migration certificate देगा या आपको निकलवाना पड़ेगा फिर आपको admission मिलेगी दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर नंबर पॉइंट reserved seats किस हिसाफ से reservation है दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कैसे कैसे admission के rules है कि BSC के लिए कम से कम 45% मार्क्स होने चाहिए बीकॉम के लिए 40% मार्क्स बीए के लिए 35% मार्क्स होने चाहिए यह आप देख सकते हैं जो कोलेज है कोलेज में एक चीज बताना भूली है मैं कोलेज में 75% जो seats है वो हिमाचल परदेश के जो students है जिनके पास domicile है उनके लिए reserved रखी गई है और बाकि 25 अदर states के लिए seats available है नेक्स्ट आप देख सकते हैं attendance rule दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो regular courses है जो की graduation है या PG है regular courses कि उसमें कम से कम 75% attendance हर subject में होने चाहिए यह आप और भी कुछ rules है इनको आप पड़ सकते हैं college facilities कॉलेज में क्या क्या facilities है library NCC NSS physics chemistry lab college इस college में scholarship भी अवेलेवल है SC category के लिए इनके लिए थोड़ा कम फीस रखी गई है और economical backward class के लिए थोड़ा scholarship है IRDP हिमाचल परदेश का जिनका card बना होता है IRDP जिन्होंने हिमाचल school education से की है उनको भी थोड़ा कम फीस है और यहां पर आप देख सकते हैं other scholarships available है इन scholarship को अवेल करने के लिए आपको college एक बार विजिट करना चाहिए तो दोस्तों इस college में मैंने भी graduation की है किन-किन बच्चों को इस college में admission लेना चाहिए दोस्तों जिनका घर पास में इस college के पास में पांच km या 6 km ज्यादा दूर नहीं चाह सकते कोई और college तो दोस्तों उनको यहां पर admission लेना चाहिए जिनको basic graduation करनी है या basic post graduation करनी है उतनी फीस नहीं पे कर सकते उनको भी दोस्तों यहां पर admission लेनी चाहिए मेरे हिसाब से यहां पर कुछ ज्यादा फीस नहीं है कि compare करें अधर private colleges से और दोस्तों किनको admission नहीं लेनी चाहिए जिनको जिनका घर दूर है जो अफोर्ड कर सकते हैं ज्यादा फी अफोर्ड कर सकते हैं पे कर सकते हैं और college बढ़ सकते हैं इनसे अच्छा college है college का और उनको admission नहीं लेनी चाहिए जिनको expectation है कि हमारा college बहुत बड़ा हो इस college का दोस्तों कुछ ज्यादा बड़ा campus नहीं है क्योंकि basic basic courses अवेलेवल है बीए सी बीकॉम बीए पीजी लेवल में भी तीन चार courses हैं तो आप देख सकते हैं college में एक वार courses प्रोवाइड करें तो दोस्तों आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज कमेंट करिएगा अगर कुछ कोईरी है तो आप मेरे से बूच सकते हैं थैंक्यू